अब हैं मौकमपूर के फ्लायोवर से यह सामने आप जो रोड देख रहे हैं यह जोगी वाला से आ रही है और यह जाती है रिसी के इसको आप सामने देख सकते हैं अंब और देख सब्सक्राइ complacent iOS भै हमारा के विसकूल है अउसान नमस्कार दोस्तों मैς हुँँ अन्चिल खरोला एक वान राफि करते हैं आपकी आपकी कि भौट दिमांड ते मैं आपके लिए मौकंपुर में कुछ ले क्या हूं जिसों कि हो 20 फिट की रोड में और कम गहराई में छोटे वाले प्लॉट तो दोस्तों आपकी डिमांड पर आज मैं आपके लिए लेको आया हूं एक ऐसी ही वीडियो जो कि 20 विट की रोड में हैं क क्यांब गिराई में और कम दाम में तो शुरू करते हैं प्लॉड की डाइमेंशन और मौकम पुर में कहां पर है उस चीज बताने से पहले मैं आपको इब कलोनी दिखाना चाहूंगा कि कलोनी में कैसे घर बने है कैसी कलोनी है और यहां का थ्री सिक्ष्टिव्यू दिखाता ह दोस्तों आज की लोकेशन है हमारी मौकम पर और मैं आपको प्लॉड दिखाना चाहूंगा यह सामने आप देख पा रहे होंगे यहां पर डिमार्गेशन हो रखी है वहां से लेके सामने जो आप नीला घर देख पा प्लॉड है अगर मैं इसके फ्रेंट के बात करूं तो 90 यानि 90 का इसका फ्रेंट है और 40 की इसकी डैप्थ है इस प्लॉड में आप चोटा लेना चाहते हैं 110,120,500,200 जितना लेना चाहते हैं आप इसली यहां पर ले सकते हैं यह टोटल एरिया 400 स्क्वेर यार्ड का है और मैं इसके आगे सड़क की बात करूं तो आप देख पा रहूंगे सामने से लेके यहां तक आपको 20 फिट के सड़क यहां पर देखने को मिलने वाली है और अगर इसकी प्राइजिंग के बात करूं तो इसका प्राइस बहुत ही रिजनेबल होने वाला है प्लॉड के दूसरी बात करते हैं में रोड से कितनी दूरी पर है वहां से मात्र 700 से लेके 800 मीटर की दूरी पर आपको दो किलो मीटर की रेंज में मिल जाएगा और अगर बात करूं सौपिंग मॉल की सामने स्माट बजार हमें यहां पर मिलता है और मियाँवाला में नया पैस्ट्रिक के नाम से मॉल अभी बन रहा है अब बात करते हैं दोस्तों क्या इसकी फेसिंग है सबसे पहले में आपकी फेसिंग बताऊंगा इसके साउध वेस्ट के हमारे आज की प्लॉट की फेसिंग रहने वाली है और जो प्लॉट की प्राइज है वो है 24,000 रुपे गज अब यह साप सोच रहे होंगे कि आज का प्लॉट इतना सस्ता कैसे है तो दोस्तों इस यह सस्ता इसलिए क्योंकि यह प्लॉट कैटिगरी में है और इसे केवल कैटिगरी वाले लोग ही ले सकते हैं अगर आपको हमारे आज का प्लॉट पसंद है तो नीचे दिये गए नहीं लोकेटिशन के साथ तब तक इस्टे टून इस्टे सेव नमस्कार